नमस्कार दोस्तों, मैं आर एल मीणा और मेरे YouTube channel Harshit Meena blog पे आप लोगों का फिर से स्वागत है। आज हम जानेंगे laminar air flow cabinet machine के बारे में। तो ये क्या होती है, इसकी डेफिनेशन जानेंगे और इसके पार्ट्स के बारे में जानेंगे, इसके अंदर क्या क्या जो पार्ट्स होते हैं उनके बारे में जानेंगे और इसका यूज जानेंगे। दूसरा इसका टाइप्स जानेंगे, कितने प्रकार की होती है, और जानेंगे लास्ट में कि हमें क्या क्या सावधानियां रखनी है जब इस मशीन का हम यूज करेंगे। काम करते समय हमें क्या क्या सावधानियां रखनी है, प्रिकॉशन, तो उनके बारे में जानेंगे। तो हम डिटेल में जानते हैं। सबसे पहले जानते हैं इसकी डेफिनेशन।
सबसे पहले हम जानेंगे कि जो laminar air flow होता है वो क्या होता है। Laminar air flow एक वर्क स्टेशन होता है या इसको हम क्लोज cabinet बोल सकते हैं, जिसमें hepa filter लगा रहता है जो कि एयर पास करता है filter करके और सभी एयर कंटामिनेशन को रिमूव करता है और हमें स्टेराइल कंडीशन मेंटेन करता है जिससे कि हम वहाँ पे वर्क कर सकें। इसकी टाइप की बात करें तो ये दो प्रकार का रहेगा, वर्टिकल laminar air flow और हॉरिजॉन्टल laminar air flow. ये जो आप देख रहे हो ये है वर्टिकल laminar air flow. अब हम जानेंगे parts of laminar air flow, इसके कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं। इसमें लगा रहता है एक ब्लोअर, और ब्लोअर का काम होता है रूम एयर को प्री filter करके और hepa filter की तरफ भेजता है। दूसरा रहता है प्री filter, ये रूम एयर को filter करता है और फिर वो एयर को hepa filter की ओर भेजता है। प्री filter फाइव माइक्रोन्स और ज़्यादा साइज के जो पार्टिकल्स होते हैं उनको अंदर आने से रोकता है। तीसरा लगा रहता है इसमें hepa filter, जो कि सबसे महत्वपूर्ण पार्ट होता है इस मशीन का। ये फाइनल filter होता है और प्री filter से जो एयर filter होकर hepa filter की ओर आती है तो जो 0.3 माइक्रोन साइज के जो पार्टिकल्स होते हैं उनको filter करता है। इसकी जो एफिशिएंसी होती है वो 99.99% होती है। अगला रहेगा प्रेशर गेज, और ये मैग्नेटिक गेज होता है जो अलग-अलग प्रेशर को मॉनिटर करने के लिए होता है। अगला रहेगा वर्क बेंच, ये स्टेनलेस स्टील की बनी होती है और सैंपल प्रोडक्ट आदि को कार्य करने के लिए इस पर हम रखते हैं और कार्य कर सकते हैं। ये जो कांच का आप देख रहे हो ये है सेस, और सेस स्लाइडिंग फ्रंट डोर होता है और जो भी काम कर रहा है वो अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसे स्लाइड कर सकता है और आवश्यकता होती है उसी के हिसाब से इसको स्लाइड करके और इसको ओपन कर सकता है। अगला पार्ट है लाइट। वर्किंग एरिया में प्रॉपर इल्यूमिनेशन के लिए एक लाइट लगी रहती है। अगला है सर्विस फीचर्स। मेन चेम्बर में इलेक्ट्रिक सॉकेट, एयर और गैस कॉक लगे रहते हैं। और अगला है जर्मिसिडल यूवी लैंप, एक यूवी लैंप लगा रहता है।
लैंप का काम होता है जो वर्किंग एरिया है एडिशनली स्टराइल करने का काम होता है। इसको चालू करने के बाद इसके संपर्क में आने से बचना चाहिए और यूवी लाइट से कैंसर होने का चांस हो सकता है। इसलिए जब भी यूवी लाइट चालू रहती है तो उस समय हमें अंदर हाथ डालना या सिर डालने से बचना चाहिए।
laminar air flow मशीन है तो इसका हम यूज कहाँ कहाँ करेंगे? तो इसका यूज हम करेंगे क्लीन एयर एनवायरनमेंट की आवश्यकता होती है, जैसे कि पार्टिकल सेंसिटिव इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, तो वहाँ पे इसका यूज कर सकते हैं। अगला यूज हम कर सकते हैं इसका लेबोरेटरीज में, और अगला यूज कर सकते हैं हम मेडिकल में, फार्मास्यूटिकल्स, इलेक्ट्रॉनिक और इंडस्ट्रियल सेक्टर में इसका यूज करते हैं। अब हम जानेंगे कि इसका जब यूज करते हैं तो किस प्रकार से हम इसको यूज करेंगे। Laminar air flow मशीन का यूज हम किस प्रकार करेंगे? तो सबसे पहले हमें ब्लोअर को ऑन करेंगे और स्टराइल एयर को एल्कोहल सोक पीस से या किचन पेपर से साफ़ करेंगे, जिससे जो हमारा स्टेनलेस स्टील है ये अच्छे से क्लीन हो जाएगा और ब्लोअर को 30 मिनट तक ऑन रखेंगे। तो वर्किंग पीरियड में जो यूवी लैंप लगा रहता है तो उसका स्विच ऑन नहीं करना है, क्योंकि ये कैंसर जनस होता है, कैंसर कोज कर सकता है। अगला अगला रहेगा laminar वर्क स्टेशन के अंदर हेड एंटर नहीं करना है। वर्क करने से पहले हैंड्स को अच्छे से सैनिटाइज करना है। वर्क करते समय यूवी लैंप चालू नहीं करना है, काम करते समय बात नहीं करना है, स्नीजिंग कपिंग नहीं करना है। यदि ऐसा होता है तो काम को बंद करके क्लीनिंग एक्टिविटी दोबारा करें, फिर कंटिन्यू वर्क करें।
तो ये जो मशीन आप देख रहे हो ये है laminar air flow और इसको हम या laminar air flow cabinet के नाम से भी जानते हैं। ये दो प्रकार की आती है, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल। और इसमें ये cabinet बना रहता है। ये जो शेष लगा है इसको हम ओपन करके ये cabinet बना है। तो यहाँ पे हम ये स्टेनलेस स्टील का यहाँ पर ये इसमें स्टैंड बना है, तो यहाँ पर हम वर्क कर सकते हैं। जो जो laminar air flow है इसमें दो प्रकार के filter लगे रहते हैं, प्री filter और hepa filter. प्री filter से ये जो एयर है वो अंदर प्रवेश करेगी और ये इसमें सामने लगा है ये वाला hepa filter. hepa filter इसकी फुल फॉर्म रहेगी हाई एफिशिएंसी पार्टिकुलर एयर। तो वो एयर है वो इसके अंदर प्रवेश करेगी और ये जो एरिया है पूरा हमारा, ये हमारा एरिया स्टराइल हो जाएगा, जिससे हमें कोई भी काम करना है तो वो यहाँ पर हम कर सकते हैं, जो कि हमारा पैथोजन फ्री या स्टराइल एरिया रहेगा। इसका यूज हम पैथोलॉजी डिपार्टमेंट में, माइक्रोबायोलॉजी डिपार्टमेंट में और ऐसी इंडस्ट्रीज है जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री रहती है वहाँ कर सकते हैं। दूसरी
आई डिपार्टमेंट के अंदर जब आई डोनेट करते हैं तो उसको रखने के लिए इसका हम यूज करते हैं। इसको यूज करने से पहले हमें आधे घंटे पहले इसको चालू कर देना रहता है और इसके अंदर एक यूवी लाइट लगी रहती है। ये अंदर देखोगे ये वाली, तो ये यूवी लाइट लगी रहती है जिससे कि जो एरिया है वो स्टाइल हो जाए हमारा। यहाँ पर इसमें ये बटन रहेंगे, ये वाला रहेगा लाइट का और ये हमारा ब्लोवर का रहेगा। यहाँ से हम ओपन इसको चालू करेंगे और ये वाला जो बटन है इसको हम प्रेस करके इसकी जो यूवी लाइट है उसको ऑन करेंगे।